हाय एवरीवन, आपके अपने YouTube channel Shitesh commerce tutorials में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं सीतेश कुमार कुशवाहा जो आज आपको पढ़ाऊंगा वित्तीय विवरण विश्लेषण से 43 एमसीक्यूज जो बेस्ड है अनुपात विश्लेषण रेशियो एनालिसिस पर बेस्ड क्वेश्चन है फ्रेंड्स, 43 के 43 क्वेश्चंस। और बता दें ये हमारा वित्तीय विवरण विश्लेषण का थर्ड पार्ट है फ्रेंड्स, और इसमें हम कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिकल भी देखेंगे और कुछ थ्योरेटिकल भी देखने वाले हैं फ्रेंड्स। तो ये वीडियो जो है बहुत मजेदार और बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है फ्रेंड्स। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिए ताकि कोई वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 61। कह रहा संचालन अनुपात है। आपके सामने चार ऑप्शन है, ए लाभदायकता अनुपात, बी क्रियाशीलता अनुपात, सी शोधन क्षमता अनुपात, सॉरी शोधन क्षमता अनुपात, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका आंसर है वो है ए लाभदायकता अनुपात, लाभदायकता अनुपात। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 62, स्कंद आवर्त अनुपात है। आपके सामने चार ऑप्शन है, ए तरलता अनुपात, बी लाभदायकता का अनुपात, सी शोधन क्षम शोधन क्षमता अनुपात, ये शोधन क्षमता है फ्रेंड्स, ठीक है, प्रिंटिंग एरर हो गया है, और डी है क्रियाशीलता अनुपात। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। चलिए बताइए फ्रेंड्स सही ऑप्शन आपका क्या है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन है वह है डी क्रियाशीलता अनुपात, एक्टिविटी रेशियो। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 63, निम्नलिखित में कौन आदर्शतम चालू अनुपात है। आपके सामने चार ऑप्शन है, A one is to one, B two is to one, C one is to two, D इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है बी टू is to one को चालू आदर्शतम चालू अनुपात कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 64, आदर्शतम अम्ल परीक्षण अनुपात होता है, यानी जो आदर्शतम जो है एसिड टेस्ट जो रेशियो आपको बताना है वो क्या है। तो आपके सामने ideal acid test ratio, A one is to one, B one is to two, C two is to one, D इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन है वह है ए वन is to one. चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है निम्नलिखित संपत्तियों में से कौन संपत्ति अम्ल परीक्षण अनुपात की गणना करने के लिए त्वरित चालू संपत्ति नहीं है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, ए रोकड़, बी अल्पकालीन प्राप्त बिल, सी रहतियां, डी देनदार। तो फ्रेंड्स चार ऑप्शन है आपके सामने और चारों में से कोई एक ही ऑप्शन सही है, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन है वह है रहतियां यानी स्टॉक। फ्रेंड्स आपको बता दें कि जो लिक्विड रेशियो हमें कंप्यूट, लिक्विड एसेट्स कंप्यूट करना पड़ता है एसिड टेस्ट रेशियो कंप्यूट करने के लिए, या लिक्विड रेशियो जो लिक्विड करंट एसेट्स कंप्यूट करने के लिए, तो हमें कहीं ना कहीं लिक्विड करंट एसेट्स कंप्यूट करने के लिए आपको बता दें कि करंट एसेट्स में से प्रीपेड एक्सपेंसेस और स्टॉक जब घटा देते हैं तो हमारा क्या आ जाता है, लिक्विड यानी करंट लिक्विड एसेट्स पता चल जाता है। तो फ्रेंड्स इसका मतलब ये रहतियां जो है इसको शामिल नहीं करना है। तो चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 66, चालू अनुपात है, चार ऑप्शन आपके सामने, ए लाभदायकता अनुपात, बी शोधन क्षमता अनुपात, सी क्रियाशीलता अनुपात, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन है वह है बी शोधन क्षमता अनुपात। चालू अनुपात जो है ना शोधन क्षमता अनुपात है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा तरल संपत्ति में शामिल होता है। तरल संपत्ति यानी लिक्विड एसेट्स की बात कर रहा है फ्रेंड्स, तो क्या क्या शामिल होता है? मैंने आपको बताया कि देखिए करंट एसेट्स में से केवल क्या नहीं शामिल होता, स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस शामिल नहीं होते हैं, बाकी सभी के सभी जो होते हैं लिक्विड एसेट्स होते हैं, जो करंट एसेट्स होते हैं इसके अलावा। तो चलिए देखते हैं, कह रहा है कि तरल संपत्ति में शामिल होता है क्या, तो ए केवल रोकड़, नहीं ऐसा नहीं है, रोकड़ भी शामिल होता है और भी संपत्तियां हैं जो शामिल होती है। बी केवल रोकड़ एवं देनदार, ये दोनों शामिल होता है, रोकड़ भी और देनदार भी, और इसके अलावा और भी जो संपत्तियां होती है। तो चलिए देखते हैं सी रोकड़ देनदार विपणन योग्य प्रतिभूतियां, तो सी वाला ऑप्शन आपका सही है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 68 कह रहा निम्नलिखित में कौन तरल संपत्ति है, निम्नलिखित में कौन तरल संपत्ति है? तो फ्रेंड्स आपको पता है मात्र दो ही संपत्तियां तरल संपत्ति नहीं है, आपको पता है करंट वाले में, एक स्टॉक और एक प्रीपेड एक्सपेंसेस। तो चलिए ए डेप्टर ये तो तरल संपत्ति है ही, बी रहती है ये तो है नहीं, तरल संपत्ति नहीं है, सी ये तो आपका करंट एसेट्स होता ही नहीं है, ठीक है, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है और सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स क्या गेस करना है, सही ऑप्शन आपका क्या है, ए देनदार जो है ना तरल संपत्ति यानी लिक्विड एसेट्स होता है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 69, चालू अनुपात है ए आर्थिक चिट्ठा अनुपात, बी लाभ हानि खाता अनुपात, सी मिश्रित अनुपात, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है ए आर्थिक चिट्ठा अनुपात। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 70, और ये है एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर 70 यह कह रहा है यदि चालू अनुपात टू is to five है तथा चालू दायित्व की राशि 25,000 है तो चालू संपत्ति की राशि क्या है। तो फ्रेंड्स देख लीजिए आपके सामने चार ऑप्शन है, ए दस हजार, बी बारह हजार पांच सौ, सी पच्चीस हजार, डी तीस हजार। तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है फ्रेंड्स? चलिए देखिए बताइए कौन सा ऑप्शन सही है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए मैं आपको बताता हूं, देखिए ये क्वेश्चन सॉल्व कैसे होगा। तो सबसे पहले आप लिख लीजिए current ratio two is to one given है, करंट लायबिलिटी 25,000 गिवन है, और आपका जो क्वेश्चन पूछा है पूछा है कि चालू संपत्ति करंट एसेट्स क्या होगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप लिखिए करंट रेशियो का formula C R is equal to current assets divided by current liabilities, और सी आर यानी जो करंट रेशियो जो है टू is to five दिया है वो रख लीजिए सी आर यानी करंट रेशियो के जगह पे two divided by five is equal to current assets तो पता नहीं है तो करंट एसेट्स लिख लीजिए, करंट लायबिलिटी की जगह पे वो पता है करंट लायबिलिटी तो पच्चीस हजार आप लिख लिए, ठीक है। अब इसके बाद से आप क्या करिए, इसको सॉल्व करिए। सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, पच्चीस हजार और दो में मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा two into twenty five thousand, और पांच में और करंट एसेट्स में मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा five C A equal to two into twenty five thousand. अब क्या करेंगे, जब हम two into twenty five thousand में मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टी थाउजेंड आपका हो जाएगा, और सी ए इक्वल टू होगा फिफ्टी थाउजेंड डिवाइड बाई फाइव, ये फाइव जो होगा डिवाइड हो जाएगा, तो आपका आएगा करंट असेट टेन थाउजेंड। तो आपका फ्रेंड्स ए वाला ऑप्शन सही है, ए वाला ऑप्शन सही है कि दस हजार आपका करंट एसेट्स होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 71 कह रहा है यदि रोकड़ दस हजार है, रहतियां पच्चीस हजार रुपए है, देनदार पांच हजार रुपए है, लेनदार बाईस हजार रुपए है, बैंक अधिविकर्ष आठ हजार रुपए है, तो चालू अनुपात होगा। आपके सामने चार ऑप्शन है, A three to four, B four is to three, C two is to one, D one is to one.
तो फ्रेंड्स इन चारों में से कोई एक, एक ऑप्शन सही है। और आपको बता दें कि किसी भी क्वेश्चन को हल्के में नहीं लेना है, मतलब ये नहीं कि हम न्यूमेरिकल वाला नहीं करेंगे थ्योरेटिकल वाला करेंगे। फ्रेंड्स आपको बता दें कि एक एक क्वेश्चन का जो है ना बहुत महत्व है, एक एक क्वेश्चन तीन तीन नंबर का होने वाला है फ्रेंड्स, तो क्यों ना हम सीरियसली इसको पढ़ें। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। तो मैंने देखिए सॉल्व कर रखा है। पहले मैंने क्वेश्चन उतारा क्या कि cash ten thousand, stock twenty five thousand, debtors five thousand, creditors twenty two thousand, bank overdraft eight thousand. हमने क्वेश्चन लिख लिया। फिर लिखा करंट रेशियो क्वेश्चन मार्क्स, मतलब यही फाइंड आउट करना है। चलिए अब इसके बाद से करंट एसेट्स हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा करंट रेशियो निकालने के लिए, क्योंकि करंट रेशियो का ही फार्मूला होता है current asset divided by current liabilities. तो हमें चाहिए होता है करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज। तो करंट एसेट्स कंप्यूट करने के लिए हम पूरा जो जो इसमें करंट एसेट्स एक तरफ लिख लेंगे। जैसे आपका कैश करंट एसेट्स है, स्टॉक करंट एसेट्स है, डेप्टर्स करंट एसेट्स है, तो हमने करंट एसेट्स इक्वल टू लिखा cash plus stock plus debtors, और उनकी अमाउंट लिख ली दस हजार, पच्चीस हजार, पांच हजार, सब मिला के हमारा चालीस हजार करंट एसेट्स फाइंड आउट हो गया। अब देखिए अब इसके बाद से हमारा दिया हुआ है करंट लायबिलिटी कंप्यूट करना है, और करंट लायबिलिटी हमारा क्रेडिटर्स है और बैंक ओवरड्राफ्ट है। तो क्रेडिटर्स बाईस हजार हमने लिख लिया और आठ हजार बैंक ओवरड्राफ्ट लिख लिया, तो हमारा करंट लायबिलिटी जो हो गया तीस हजार हो गया, ठीक है। और करंट रेशियो का फार्मूला लगाया हमने, current asset divided by current liabilities equal to, और वैल्यू रख दिया जो हमने कंप्यूट किया था। तो करंट एसेट चालीस हजार कंप्यूट किया है और करंट लायबिलिटी तीस हजार कंप्यूट किया है, और जब डिवाइड करेंगे ये जीरो जीरो कट कट जाएगा, चार जीरो से चार जीरो, तो फोर इस टू थ्री आएगा। तो इसका मतलब जो हमारा सही ऑप्शन है वह है बी, हमारा सही ऑप्शन है वह है बी। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 72। तो 72 देख लेते हैं फ्रेंड्स। 72 कह रहा है चालू अनुपात की गणना करते समय निम्नलिखित से सॉरी निम्नलिखित में से किसे ध्यान में नहीं रखा जाता है। तो चलिए चार ऑप्शन है आपके सामने, ए देनदार, बी लेनदार, सी फर्नीचर, डी बैंक अधिविकर्ष। तो फ्रेंड्स आपको बता दें हमें केवल करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटी से मतलब होता है। आपका ए जो है देनदार, ये करंट एसेट्स है तो इससे मतलब है ही। बी लेनदार करंट लायबिलिटी है, इससे भी मतलब है। और सी फर्नीचर, ये तो फिक्स्ड एसेट्स है तो इससे मतलब नहीं है। और डी बैंक अधिविकर्ष तो एक करंट लायबिलिटी है और इससे भी मतलब है। तो फ्रेंड्स चालू अनुपात कंप्यूट करने के लिए ए, बी और डी से मतलब है, सी से मतलब नहीं है। तो आपका जो सही ऑप्शन है वो है सी।
सी ऑप्शन आपका सही है, फर्नीचर, उपस्कर। ठीक है, चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा निम्नलिखित में से कौन सी मद संचालन व्यय नहीं है? तो ए है वेतन, बी डाक, सी ब्याज, डी इनमें से कोई नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है, सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है सी, ब्याज। ब्याज जो है ना संचालन व्यय की मद नहीं है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है किस व्यवसाय के नेटवर्थ का आता है? किसी व्यवसाय, सॉरी किस नहीं है, ये किसी व्यवसाय के नेटवर्थ का आता है। ए समता अंश पूंजी, बी कुल संपत्तियां, सी कुल वास्तविक संपत्तियां माइनस कुल दायित्व, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है सी। जब हम कुल वास्तविक संपत्तियों में से कुल दायित्व को घटाते हैं तो हमें नेटवर्थ पता चलता है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है विनियोग पर प्रत्यय के बीच का अनुपात है। विनियोग पर प्रत्यय के बीच का अनुपात है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है। ए शुद्ध लाभ एवं विनियोजित पूंजी, बी बिक्री एवं लाभ, सी बिक्री और विनियोजित पूंजी, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है ए शुद्ध लाभ एवं विनियोजित पूंजी। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा सकल विनियोजित पूंजी बराबर होती है। सकल विनियोजित पूंजी बराबर होती है। ए ऑप्शन कुल अस्थायी संपत्तियां, बी कुल चालू संपत्तियां, सी कुल शुद्ध संपत्तियां, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है सी कुल शुद्ध संपत्तियां सकल विनियोजित पूंजी के बराबर होती है। फ्रेंड्स आपको बता दें, देखिए क्या करते हैं ना, हमें सकल यानी ग्रॉस कैपिटल इंप्लाइड जब कंप्यूट करना होता है तो टोटल एसेट्स में से आउटसाइड लायबिलिटी को घटा देते हैं, तो हमें ग्रॉस कैपिटल इंप्लाइड पता चल जाता है, ग्रॉस कैपिटल इन्वेस्टेड पता चल जाता है। तो चलो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा त्वरित अनुपात की गणना करते समय निम्नलिखित में से किसे ध्यान में नहीं रखा जाता है? त्वरित अनुपात की गणना करते समय निम्नलिखित में से किसे ध्यान में नहीं रखा जाता है? चार ऑप्शन है आपके सामने। ए रोकड़ शेष, बी बैंक शेष, सी लेनदार, डी बैंक अधिविकर्ष। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। चलिए सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वो है बैंक अधिविकर्ष। आपको बता देना त्वरित अनुपात की गणना करते समय हमें करंट एसेट्स में से क्या करना, जो सुनिए मैं बताता हूं क्या करना था ना, हमारा फार्मूला होता है liquid asset divide by current liability. हमें ये दो चीजों की जरूरत होती है और हम यहां पर लिक्विड एसेट्स लेते हैं, ठीक है, और करंट लायबिलिटी लेते हैं। तो करंट लायबिलिटी में हम क्या करते हैं ना, बैंक अधिविकर्ष को शामिल नहीं करते हैं, ठीक है, तो बैंक अधिविकर्ष ये नहीं रहेगा, ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको ध्यान नहीं रखना है। तो डी वाला ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर 78 है, कह रहा है यदि वर्ष की शुद्ध बिक्री 2,50,000 रुपए तथा देनदार 50,000 रुपए है तो औसत वसूली अवधि होगी ए 45 दिन, बी 50 दिन, सी 73 दिन, डी 75 दिन। तो चलिए फ्रेंड्स बता दीजिए इन चारों में से जो सही ऑप्शन है वो कौन सा है। तो फ्रेंड्स आपको बता दें जो आपका सही ऑप्शन है, उससे पहले मैं आपको एक कैलकुलेशन दिखाता हूं। आप देखिए, सबसे पहले हमने लिखा है नेट सेल्स, वो है 2,50,000, हमने क्वेश्चन पहले उतारा। डेप्टर्स दिया हुआ है 50,000 का हमने लिख लिया, और कंप्यूट करना है एवरेज कलेक्शन पीरियड, हमें कंप्यूट करना है एवरेज कलेक्शन पीरियड। अच्छा देखिए, हमें जब एवरेज कलेक्शन पीरियड निकालना होता है तो वो डेप्टर पे निकालना होता है, और जब एवरेज पेबल पीरियड निकालना होता है तो वो क्रेडिटर्स पे निकालना होता है। क्लियर है? तो चलिए, तो हमारे हमें जो निकालना है वो एवरेज कलेक्शन पीरियड निकालना है। तो क्वेश्चन मार्क्स हमने लिख लिया, फार्मूला लिखा है एवरेज कलेक्शन पीरियड का। एवरेज कलेक्शन पीरियड का फार्मूला होता है debtors divided by net sale into 365 days, ठीक है। अब जब हम यहां पे डेप्टर्स की वैल्यू जो हमारा दिया हुआ है 50,000 हमने लिख लिया, इंटू 365 डिवाइड मल्टीप्लाई कर लिया और डिवाइड कर लिया नेट सेल 2,50,000 से, तो हमारा जो आएगा 73 डेज, और यही होगा हमारा फाइनल आंसर। तो चलिए फ्रेंड्स, आपका सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, सी वाला ऑप्शन सही है, 73 डेज। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं क्वेश्चन नंबर 79। कह रहा है यदि प्रारंभिक रहतियां 50,000 रुपये, अंतिम रहतियां 60,000 रुपये, बेचे गए माल की लागत 2,20,000 रुपये है, तो रहतियां आवर्त अनुपात होगा। चार ऑप्शन आपके सामने, ए दो बार, बी तीन बार, सी चार बार, डी पांच बार। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले इसको हम सॉल्व करते हैं और देखते हैं कितना हमारा आ रहा है आंसर। तो फ्रेंड्स देखिए, हमने सॉल्व किया है। सबसे पहले हमने लिखा क्वेश्चन, ओपनिंग स्टॉक दिया हुआ है आपका 50,000, क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ है 60,000, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड यानी बेचे गए माल की लागत 2,20,000 दिया हुआ है, और हमें कंप्यूट करना है स्टॉक टर्नओवर रेशियो यानी रहतियां आवर्त अनुपात। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने क्वेश्चन मार्क दे, दे रखा है कि यही कंप्यूट करना है। अब स्टॉक टर्नओवर रेशियो का हम फार्मूला लगाएंगे, Cost of goods sold divide by average stock, यानी stock turnover ratio equal to cost of goods sold divided by average stock. अब देखिए हमारे पास cost of goods sold question में दिया है 2,20,000 और हमें चाहिए एवरेज स्टॉक जो हमें कंप्यूट करना होगा। तो एवरेज स्टॉक का जो फार्मूला होता है opening stock plus closing stock divided by two, ठीक है। अब क्या करना है कि हमें क्या करना, ओपनिंग स्टॉक की वैल्यू जो दिया पचास हज़ार वो रख लेना है, क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यू दिया है साठ हज़ार वो रख लेना है, और दो से जब डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा पचपन हज़ार। ये हो जाएगा हमारा एवरेज स्टॉक। अब स्टॉक टर्नओवर रेशियो का फार्मूला पे हम वैल्यू रखेंगे तो कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड जो दो लाख बीस हज़ार है हमने रख लिया, और पचपन हज़ार जो एवरेज स्टॉक आया वो डिवाइड कर देंगे तो हमारा फोर टाइम आएगा, यानी सी वाला ऑप्शन हमारा सही होगा फ्रेंड्स। चलिए सी वाला ऑप्शन हमारा सही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटी कह रहा निम्नलिखित में से कौन संचालन व्यय नहीं है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, ए विज्ञापन, बी वित्तीय व्यय, सी वेतन, डी पुराने फर्नीचर की बिक्री पर हानि। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आप गेस कर लीजिए। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन है वह है डी, डी ऑप्शन आपका सही है कि पुराने फर्नीचर की बिक्री पर हानि। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 81 कह रहे ऊंचा अनुपात कम लाभदायकता के साथ लागू होती है। तो चलिए देखते हैं, चार ऑप्शन आपके सामने, ए सकल लाभ अनुपात, बी शुद्ध लाभ अनुपात, सी संचालन अनुपात, डी इनमें से कोई नहीं। तो चलिए फ्रेंड्स देख लीजिए, चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है, तो सही ऑप्शन गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है संचालन अनुपात, यानी सी। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 82 कह रहे देनदार आवर्त अनुपात की गणना की जाती है। चार ऑप्शन आपके सामने, A credit sales divide by average debtors, B total sales divided by average debtors. थोड़ा सा डेप्टर्स के स्पेलिंग एरर है, ऊपर वाला सही है, ठीक है, तो देख लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद C credit sales into twelve divided by debtors, और डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है ए है, credit sale divided by average debtors होता है डेप्टर टर्नओवर रेशियो का formula. Debtor turnover ratio equal to credit sale divide by average debtors. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 83 करा प्रति अंश अर्जन की गणना करने के लिए शुद्ध लाभ को डॉट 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 से भाग दिया जाता है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, ए समतांशधारियों की अंश की संख्या से, बी पूर्वाधिकार अंशों की संख्या से, सी दोनों प्रकार के अंशों की संख्या से, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है और वो ऑप्शन सही है आपका ई, क्षमता अंश की संख्या से हम भाग देते हैं प्रति अंश अर्जन की गणना करने के लिए।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 84 कह रहा है निम्नलिखित अनुपातों में से कौन अनुपात अच्छी स्थिति को प्रदर्शित करता है यदि वह नीचा हो। तो चार ऑप्शन है आपके सामने, ए संचालन अनुपात, बी संचालन से लाभ अनुपात, सी अस्थायी संपत्ति आवर्तन अनुपात, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से जो सही ऑप्शन है वो है ए संचालन अनुपात। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है सामान्यतया, ठीक है, चलिए तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है, ए लाभदायकता अनुपात, बी वित्तीय स्थिति अनुपात, सी क्रियाशीलता अनुपात, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन है वो है बी वित्तीय स्थिति अनुपात। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 87, चालू अनुपात में वृद्धि हो सकती है। ए चालू संपत्तियों के अधिलेखन से, बी चालू दायित्वों के अधिलेखन से, सी चालू संपत्तियों के अपलेखन से, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर, गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन हुआ है ए चालू संपत्तियों के अधिलेखन से। क्या होगा जब हम चालू संपत्तियों को अधिक लिखेंगे, जब हम चालू संपत्ति को अधिक लिखेंगे तो क्या होगा ना, ये चालू अनुपात में वृद्धि होगी। अब जैसे मान लीजिए आपका अस्सी हजार रुपये चालू संपत्तियां हैं, ठीक है, और चालू दायित्व जो है बीस हजार है, तो आप डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, बीस चौको अस्सी, चार आएगा। लेकिन चलिए आप चालू संपत्ति को बढ़ा लीजिए और चालू दायित्व को उतना ही रहने दीजिए। चालू संपत्ति को आप एक लाख कर लीजिए और चालू दायित्व बीस ही हजार रहने दीजिए। अब डिवाइड करिए एक लाख में बीस हजार से कितना आएगा, पाँच। तो कहीं ना कहीं चालू संपत्तियों के अधिलेखन मतलब अधिक लिखने से चालू अनुपात में वृद्धि होगी। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देख लीजिए। मतलब हम क्या करने वाले हैं, एक लाख में, ठीक है, एक लाख में हम क्या करेंगे, बीस हजार जो चालू दायित्व है, ठीक है, डिवाइड करेंगे तो देखिए आपका आएगा फाइव। ठीक है, मतलब हमने अधिक लिख दिया, पहले लिखा था कितना, अस्सी हजार, अस्सी हजार लिखने के बजाय, ठीक है, अस्सी हजार लिखने के बजाय ये आ रहा था चार, चार आ रहा था, अस्सी हजार के बजाय अस्सी हजार में जब बीस हजार से डिवाइड किया तो चार आया। लेकिन जब हमने जो चालू संपत्ति है उसको बढ़ाया, एक लाख कर दिया बीस हजार बढ़ा के, तो हमारा कहीं ना कहीं पांच आया, चार के बजाय पांच आया, तो कहीं ना कहीं बढ़ गया ना, चालू अनुपात में क्या हुआ, वृद्धि हुआ। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 88 कह रहा देनदार से वसूली का चालू अनुपात पर क्या प्रभाव पड़ेगा। तो चार ऑप्शन है आपके सामने, चार ऑप्शन है आपके सामने, ए वृद्धि, बी कमी, सी कोई प्रभाव नहीं, डी इनमें से कोई नहीं। तो चार ऑप्शन है आपके सामने और चारों में से कोई एक ऑप्शन सही ऑप्शन है, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है सी, कोई प्रभाव नहीं, कोई प्रभाव नहीं। चलिए फ्रेंड्स आपको समझाते हैं।
कह रहा है कि देनदार से वसूली का चालू अनुपात पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अब बताइए देनदार जो होता है वो क्या होता है? देनदार होता है चालू संपत्ति होता है, ठीक है। अब मान लीजिए कि चालीस हजार के हमारे देनदार थे, चालीस हजार के हमारे देनदार थे, ठीक है, और क्या हुआ कि उनसे बीस हजार रुपए वसूल कर लिए हमने, बीस हजार रुपए हमने वसूल कर लिए। अब बताइए तो हमारे देनदार, चूंकि जो वे रोकड़ वसूल करेंगे, रोकड़ भी चालू संपत्तियां हैं और देनदार भी चालू संपत्तियां हैं, तो देनदार हमारा बीस हजार हो जाएगा चालीस हजार से घट के, ठीक है, बीस हजार हो जाएगा, ठीक है। और ये चालू संपत्तियां माने कैश वाला जो है बढ़ जाएगा, कैश बढ़ जाएगा, तो ये भी चालू संपत्तियां हैं। तो किसी भी हालात में हमारा जो चालू संपत्तियां हैं वो चालीस हजार ही हो रहा है। बीस हजार का बचा जो देनदार, बीस हजार तो वसूल हुआ तो ये आ गया कैश, तो बीस हजार ये डेप्टर और बीस हजार ये कैश मिला के सब मिला के चालीस हजार ना हुआ। आपका जो चालू जो है संपत्ति है वो चालीस हजार हुआ। तो इसका मतलब जब चालू संपत्ति में कोई बदलाव नहीं हुआ तो क्या चालू अनुपात में कोई बदलाव होगा? नहीं होगा। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 89। करें देनदारों में से अप्राप्य ऋण के अपलेखन से त्वरित अनुपात पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ठीक है, तो चलिए आपके सामने चार ऑप्शन है, ए वृद्धि, बी कमी, सी अप्रभावित, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन है वह है बी कमी, यानी देनदारों में से अप्राप्य ऋण के जब अपलेखन करेंगे तो क्या होगा, त्वरित अनुपात पर क्या प्रभाव पड़ेगा कि कमी होगा। समझिए क्या होगा फ्रेंड्स, मैं बताता हूं कि मान लीजिए हमारे जो डेप्टर्स थे वो चालीस हजार के थे, चालीस हजार के थे, ठीक है। अब क्या हुआ, उसमें से पांच हजार हमने अपलेखन कर लिया, पांच हजार हमने क्या कर लिया, अपलेखन कर लिया। थोड़ा सा हम सही से लिखते हैं, डेप्टर आपके कितने के थे, चालीस हजार के थे, ठीक है, चालीस हजार के डेप्टर थे। इसमें से आपने पांच हजार अपलेखन कर लिया, तो अब बताइए हमारा डेप्टर अब कितने का होगा, अब होगा डेप्टर पैंतीस हजार का। लेकिन क्या हमारा रोकड़ बढ़ा या कोई और चालू संपत्ति बढ़ी इसके वजह से? नहीं बढ़ी। तो कहीं ना कहीं हमारा जो संपत्तियां हैं, चालू संपत्तियां, वो घटा। तो जाहिर सी बात है क्योंकि ये त्वरित जो संपत्ति होती है, लिक्विड एसेट्स होता है, उसके अंतर्गत डेप्टर हमारा आता है।
और यही स्टॉक में परिवर्तन हुआ होता तो उसका फर्क यहां पर नहीं पड़ता त्वरित अनुपात पर, लिक्विड रेशियो पर, क्योंकि लिक्विड एसेट्स नहीं होता है स्टॉक और प्रीपेड एक्सपेंसेस, लेकिन डेप्टर तो लिक्विड एसेट्स होता है। और बताइए लिक्विड एसेट्स में जब कमी आएगी तो कहीं ना कहीं जो हमारा त्वरित अनुपात यानी लिक्विड रेशियो जो होगा वो भी प्रभावित होगा, और प्रभावित होगा तो क्या होगा, कमी होगी। तो चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 90 कह रहे निम्नलिखित अनुपातों में से कौन अनुपात अच्छी स्थिति को प्रदर्शित करता है यदि वह ऊंचा हो? तो चार ऑप्शन आपके सामने, ए रहती आवर्त अनुपात, बी पूंजी आवर्त अनुपात, सी विनियोग पर प्रत्यय, डी उपरोक्त सभी। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन है वो है डी उपरोक्त सभी। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 91 करें सामान्यतः किस अनुपात की गणना समय में की जाती है? तो ए है लाभदायकता अनुपात, बी क्रियाशीलता अनुपात, सी वित्तीय स्थिति अनुपात, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से जो सही ऑप्शन है वह है बी क्रियाशीलता अनुपात को जो है क्या करते हैं ना, गणना हम समय में करते हैं यानी टाइम में करते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 92। और 92 कह रहा है विनियोग पर प्रत्यय की गणना की जाती है। चार ऑप्शन है आपके सामने, ए सूद लाभ डिवाइडेड बाई बिक्री, बी सूद लाभ इंटू पूंजी आवर्त अनुपात, थोड़ा सा प्रिंटिंग एरर है, पूंजी आवर्त अनुपात, ठीक है, सी बिक्री की लागत भगा विनियोजित पूंजी, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से जो सही ऑप्शन है वह है सी, बिक्री की लागत में विनियोजित पूंजी से भाग देंगे तो विनियोग पर प्रत्यय की गणना हो जाएगी, यानी पता चल जाएगा विनियोग पर प्रत्यय। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 93 कह रहा है तरलता का सर्वाधिक कठिन परीक्षण है। ए चालू अनुपात, बी अम्ल परीक्षण अनुपात, सी स्कंद आवर्त अनुपात, डी निरपेक्ष अनुपात। तो चलिए फ्रेंड्स इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है डी निरपेक्ष अनुपात यानी एब्सोल्यूट रेशियो। और जो फ्रेंड्स आपको बता दें एब्सोल्यूट लिक्विड रेशियो जो है पूर्ण तरलता अनुपात भी हम इसको कहते हैं और निरपेक्ष अनुपात भी कहते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है विनियोग पर प्रत्यय की गणना की जाती है। ए अंशधारियों के विनियोग पर, बी कार्यशील पूंजी पर, सी अस्थायी संपत्ति पर, डी इनमें से कोई नहीं। तो इन चारों में से जो सही ऑप्शन है वह है ए अंशधारियों के विनियोग पर विनियोग पर प्रत्यय की गणना की जाती है फ्रेंड्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 95 कह रहा है यदि संचालन अनुपात 70% है तो शुद्ध अनुपात होगा। तो ए है 15%, बी 30%, सी 35% और डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स देखिए शुद्ध अनुपात जो होगा ना, जब हम संचालन अनुपात घटा लेंगे तो हमें शुद्ध अनुपात पता चलेगा, तो ये होगा हमारा 30%, ठीक है। जब संचालन अनुपात 70% होगा तो 100% में से आप घटा लीजिए 70%, यानी 100% में से आप घटा लीजिए 70% संचालन अनुपात, तो आपका जो आएगा वो 30% होगा शुद्ध अनुपात। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, यानी बी वाला ऑप्शन आपका सही है, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 96 कह रहा है तरल या त्वरित संपत्ति। ठीक है, तो तरल या त्वरित संपत्ति यानी लिक्विड रेशियो क्या होता है? तो लिक्विड रेशियो हम सिंपल आपको बता दें कि करंट एसेट्स में से जब हम स्टॉक को घटा लेते हैं, प्रीपेड एक्सपेंसेस को घटा लेते हैं, तो हमें पता चल जाता है लिक्विड एसेट्स। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कौन सा सही है इसमें से। A current assets minus prepaid expenses, B current assets minus stock minus prepaid expenses, तो यही तो सही है बी वाला। और सी ऑप्शन दिया current plus stock minus prepaid expenses, और कह रहा ना डी करंट एसेट्स, और ये देखिए करंट नहीं करंट एसेट्स है, ठीक है, थोड़ा सा प्रिंटिंग एरर है। D current assets minus stock plus prepaid expenses, तो आपका सही ऑप्शन है वह है बी, बी ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, कि current assets minus stock minus prepaid expenses equal to होता है लिक्विड एसेट्स। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 97, आवर्त अनुपात प्रबंध को सहायता करते हैं। तो चार ऑप्शन आपके सामने, ए संसाधनों के प्रबंध में, बी कार्य निष्पादन का मूल्यांकन करने में, सी वित्त का नियोजन करने में, डी उपरोक्त सभी। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन है वह है बी, कार्य निष्पादन का मूल्यांकन करने में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 98 कह रहा है ए स्कंद, बी व्यापारिक प्राप्य, सी बैंक में रोकड़, डी हाथ में रोकड़। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन है वह है ए स्कंद। स्कंद जो है ना तरल संपत्ति में शामिल नहीं होता। अभी अभी आपको हमने फार्मूला बताया कि लिक्विड एसेट्स इक्वल टू होता है करंट एसेट्स माइनस स्टॉक, तो स्टॉक को तो शामिल नहीं करते हैं, और माइनस प्रीपेड एक्सपेंस, तो इस प्रीपेड एक्सपेंसेज को भी तरल संपत्ति में शामिल नहीं करते। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 99। और क्वेश्चन नंबर 99 कह रहा है कि देनदार चालीस हजार रुपये के हैं, प्राप्य विपत्र बीस हजार रुपये के हैं, वर्ष की बिक्री दो लाख चालीस हजार रुपये है, अतः औसत वसूली अवधि होगी माह में, माह में बताना आपको। अब देखिए दिन में बताना होता तीन सौ पैंसठ से मल्टीप्लाई करते हैं, और जब माह में पूछा है ना तो बारह माह, बारह, क्योंकि एक साल में बारह माह होते हैं तो बारह से मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए ए ऑप्शन है चार माह, बी तीन माह, सी पांच माह, डी इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन को सॉल्व भी कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले हम क्वेश्चन उतार लेते हैं। यहाँ पे डेप्टर्स चालीस हज़ार लिख लिया हमने, बिल्स रिसीवेबल बीस हज़ार लिख लिया, सेल ड्यूरिंग द ईयर लिख लिया दो लाख चालीस हज़ार, और एवरेज कलेक्शन पीरियड कंप्यूट करना है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम फार्मूला क्या बनाएंगे, सबसे पहले लिखेंगे debtors plus bills receivable divide by sales into twelve. अगर दिनों में कहता तो तीन सौ पैंसठ से मल्टीप्लाई करते, ठीक है, लेकिन माह में कहा इसलिए बारह से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अब डेप्टर्स हम लिख लिए बीस हज़ार, बिल्स रिसीवेबल लिख लिए, सॉरी डेप्टर्स लिख लिए चालीस हज़ार, और बिल्स रिसीवेबल लिख लिए बीस हज़ार और डिवाइड करेंगे दो लाख चालीस हज़ार से यानी सेल से, और मल्टीप्लाई करेंगे बारह से, तो हमारा तीन मंथ आएगा, थ्री मंथ आएगा। तो आपका जो सही ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा बी, थ्री मंथ। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर हंड्रेड कह रहा है अनुपात जितना ही ऊंचा होता है उतना ही अनुकूल होता है, यह लागू नहीं होता है। तो ए शुद्ध लाभ अनुपात, बी स्कंद आवर्त अनुपात, सी संचालन अनुपात, डी किसी पर नहीं। तो इन चारों में से जो सही ऑप्शन हुआ है सी, संचालन अनुपात जो है ना, क्या होता है कि जितना अनुपात ही करे कि अनुपात जितना ही ऊंचा होता है उतना ही अनुकूल होता है, यह लागू नहीं होता संचालन अनुपात पर, बाकी सब पर लागू होता है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ एक कह रहा है देनदारों का संग्रह, इसको ए दिया है चालू अनुपात बढ़ाना, बी चालू अनुपात घटाना, सी चालू अनुपात पर कोई प्रभाव नहीं पड़, पड़ना पड़ता, डी उपरोक्त सभी। फ्रेंड्स एक बात बताइए, मैंने अभी अभी आपको कुछ समय पहले बात बताया कि मान लीजिए एक लाख के हमारे देनदार हैं, एक लाख के देनदार हैं, ठीक है, एक लाख के देनदार हैं, चलिए ठीक है, और ये चालू संपत्ति होती है। अब इसमें से, ठीक है, अब इसमें से जब हम बीस हजार जैसे कलेक्ट कर लेंगे यानी संग्रह कर लेंगे, तो ये हमारा जो डेप्टर होगा वो भले अस्सी हजार हो जाएगा, भले अस्सी हजार हो जाएगा, लेकिन क्या होगा ना, हमारा जो है प्लस हो जाएगा, बढ़ जाएगा क्या, कैश, हमारा रोकड़ बढ़ जाएगा बीस हजार से। तो कहीं ना कहीं करंट एसेट्स हमारा एक लाख ही होता है। तो इसका मतलब हमारा सी वाला ऑप्शन सही है, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा, यानी चालू अनुपात पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो इसका मतलब जो आपका ऑप्शन है वो सी वाला सही है। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एक सौ दो कह रहा है ब्याज एवं कर के पश्चात लाभ का प्रयोग, इस पे से कह रहा है कि पर प्रत्यय की गणना में किया जाता है। तो ए कुल संपत्ति, बी विनियोजित पूंजी, सी अंशधारियों के कोष, डी उपरोक्त सभी। तो इन चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है, तो सही ऑप्शन आपको गेस कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो आपका सही ऑप्शन वह है सी, अंशधारियों के कोष। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं और आज का last question friends, question number एक सौ तीन है, कह रहा है चालू अनुपात two point seven is to one है, त्वरित अनुपात one point eight is to one है, चालू दायित्व साठ हजार रुपये है, स्कंद का मूल्य होगा। ए ऑप्शन है साठ हजार, बी ऑप्शन है चौवन हजार, सी ऑप्शन है एक लाख आठ हजार, डी ऑप्शन है एक लाख बासठ हजार। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं, इसको सॉल्व करते हैं फ्रेंड्स। और सॉल्व कैसे करना है तो देखिए मैंने सॉल्व कर रखा है कि current ratio is equal to two is to two point seven is to one हमने लिख लिया, liquid ratio one point eight is to one लिख लिया, करंट लाइबिलिटी साठ हजार लिख लिया जो दिया है, और value of stock find out करना है तो हमने क्वेश्चन मार्क्स लिख लिया। अब सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कैपिटल सॉरी करंट रेशियो का फार्मूला लगाएंगे। करंट रेशियो का फार्मूला हमने लगाया, देखिए C R equal to current assets यानी C A divide by current liability यानी सी एल।
अब हमने सी आर के जगह पे जो वैल्यू दिया है two point seven is to one, वो हमने रख लिया, equal to C A divide by और करंट लायबिलिटी हमें पता है साठ हज़ार हमने लिख लिया। अब क्योंकि तिरछा मल्टीप्लिकेशन करेंगे, साठ हज़ार में टू पॉइंट सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे और वन में सी ए से मल्टीप्लाई करेंगे, तो देखिए C A equal to two point seven into sixty thousand, तो हमारा जो मल्टीप्लाई करने के बाद आएगा एक लाख बासठ हज़ार करंट एसेट्स हमारा आ जाएगा। अब लिक्विड रेशियो का फार्मूला रखते हैं, liquid asset divide by current liability होता है। अब लिक्विड रेशियो के जगह पे जो दिया हुआ है लिक्विड रेशियो की वैल्यू हम रख लेते हैं one point eight is to one equal to L A यानी लिक्विड एसेट्स डिवाइड बाई साठ हज़ार करंट लायबिलिटी। अब हम साठ हज़ार में और एक दशमलव आठ में मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा एल ए इक्वल टू आएगा वन पॉइंट एट इंटू साठ हज़ार, तो इक्वल टू जो हमारा आएगा एक लाख आठ हज़ार हमारा लिक्विड एसेट्स आएगा। और फ्रेंड्स एक बात बता दें कि करंट एसेट्स और लिक्विड एसेट्स में यही फर्क होता है कि करंट एसेट्स में स्टॉक शामिल होता है, प्रीपेड एक्सपेंस शामिल होता है, लेकिन लिक्विड एसेट्स में ना ही स्टॉक शामिल होता है ना ही प्रीपेड एक्सपेंस शामिल होता है। तो कहीं ना कहीं करंट एसेट्स में से जब लिक्विड एसेट्स घटा लेंगे, प्रीपेड एक्सपेंसेस को कोई जिक्र दिया ही नहीं है, तो हम इस करंट एसेट्स में से जब लिक्विड एसेट्स घटाएंगे तो कहने का जो डिफरेंस जो दिखेगा आपको वो चौवन हज़ार का जो डिफरेंस दिख रहा है वो स्टॉक ही कहलाएगा। तो फ्रेंड्स हमारा जो सही ऑप्शन है वो है चौवन हज़ार, यानी बी वाला ऑप्शन आपका सही है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिए फ्रेंड्स।